हम देख आ देख तेरा मुंडा बिगड़ा जाए, हम देख आ देख तेरा मुंडा बिगड़ा जाए। मैं नहीं, तुम, तुम्हारे मम्मी गाएँगे तुम्हारे लिए गाना। हम तो बहुत अच्छे बच्चे हैं, अपने समय से जब से हम जन्मे हैं हम तभी से अच्छे हैं, आप भी अच्छे बन सकते हैं। आइए, स्वागत है आप सबका आज के सेशन में, जहां पर हम बात करेंगे Amendments In Process Costing की, कि भाई इंस्टीट्यूट ने जब ये जो, अ, फेरबदल से किए हैं, क्या इसमें प्रोसेस कॉस्टिंग में भी कुछ कुछ किया है क्या? तो प्रोसेस कॉस्टिंग में इंस्टीट्यूट ने कुल मिलाकर तीन चेंज किए हैं। चेंज क्या किए हैं? चेंज नहीं कहना चाहिए, तीन नए प्रश्न ऐड किए हैं, ठीक है ना। ऐसा कुछ नहीं कि जो कुछ नई चीज ऐड हो गई। अगर आप हमारे स्टूडेंट हो तो आपको ये अमेंडमेंट से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। हाँ, एडिशनली क्योंकि क्वेश्चन थोड़े से नए हैं तो आप करना चाहें तो उनको कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए, मतलब ये सेशन देख सकते हैं, अदरवाइज कॉन्सेप्ट समझने के लिए आपको कोई आवश्यकता एक्स्ट्रा नहीं पड़ी रहेगी। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। मैं आप बच्चों को लेकर चलता हूं अपने साथ। ये रही हमारी शीट जो कि हमने डेवलप करी है प्रोसेस कॉस्टिंग के लिए। यो लो दोस्तों, यो लो दोस्तों, ये लीजिए। जितने बच्चे सेशन में जुड़ गए हैं जरा सेशन को लाइक दबा दीजिए और अपनी उपस्थिति को दर्ज कराइए। तो प्रोसेस कॉस्टिंग में चेंजेस कहां कहां हैं आप देख रहे हैं पेज नंबर 10.29 पर। न्यू का मतलब है न्यू वाले मॉड्यूल की बात करें। पहला प्रश्न है, क्या रिमार्क्स हैं कि तुम नए नए ऐड हुए हो, ये प्रश्न नया ऐड हुआ है। तो आइए चलते हैं 10.29 नंबर पेज पर, जिस पर प्रश्न नंबर 1 को हम देखेंगे। ये लीजिए, कहां हो? यहां हो। यो ल्यो भाई, यो ल्यो भाई, यो क्वेश्चन है और इसके आंसर वास्ते हमने क्या करा, हमने एक और इसकी कॉपी बना ली, उसमें हम इसका उत्तर देख लांगे, उत्तर देख लेवांगे। यो रहा जी, पहले मैं उत्तर सारा समझा दूंगा, उसके बाद हम आपको यहां से दिखा देंगे, तो भाई बहुत बढ़िया काम हो जाएगा। डिसलाइक वाला पहले आ जाता है, ये बैठा रहता है। अभी सेशन जस्ट स्टार्ट किया, जस्ट स्टार्ट, और वो अपनी पावर दिखाकर चला गया। जिਉਂਦੀ रहे मुटियार, नी रब तेरा भला करे होए। आइए जी, पहला प्रश्न हमारे सामने ये रहा। क्या कहता है प्रश्न? An English willow company who manufactures cricket bat buys the wood as its direct material. बहुत बढ़िया बात है, क्रिकेट बैट, क्रिकेट का शौक तो रखते होंगे, ऐसे करके शॉट। मैं लेफ्टी हूं, अगर आपने मेरा Instagram पर फोटो देखा हो, मैं गोवा गया था तो मैंने बल्लेबाजी करी थी लेफ्टी, तो बच्चों को वहां पर समझ में आया कि सर लेफ्ट हैंड से खेलते हैं। तो जब बैट बनता है, बैट किस चीज से बनेगा भाई? वुड से बनेगा। तो वुड क्या हो गया? मटेरियल उसके लिए। कहते हैं एक डिपार्टमेंट है forming department, it processes the cricket bats and the cricket bats are then transferred to the finishing department where the stickers are applied. Main तो स्टिकर है, क्रिकेट बैट के ऊपर जब एमआरएफ का स्टिकर लगा होता तो उसका रंग रूप ही देखने वाला होता है, उसकी वैल्यू जो है बढ़ जाती है। लेकिन अगर आपने कोई लोकल स्टिकर लगा दिया, लेट से मैंने उसके ऊपर लिख दिया कुछ भी, अ, प्रिंस लिख दिया उसके ऊपर, प्रिंस के बैट आ रहे हैं, तो नहीं है, ब्रांड नहीं है, सस्ता बिकेगा। तो दो डिपार्टमेंट है, फॉर्मिंग डिपार्टमेंट में वुड से क्रिकेट बैट बना देते हो और फिनिशिंग डिपार्टमेंट के अंदर आप उसमें स्टिकर लगा देते हो। क्वेश्चन कहता पुत्र, the forming department began manufacturing 10,000 initial bats during the month of December for the first time and their cost is as follows. तो आपने दस हजार बैट्स बनाने स्टार्ट किए, यूनिट्स हो गए, नंबर ऑफ यूनिट्स, जिसमें खर्चा क्या लगा? क्वेश्चन कहता है जी डायरेक्ट मटेरियल तैंतीस हजार रुपए और कन्वर्जन कॉस्ट सत्रह हजार। कन्वर्जन कॉस्ट का मतलब क्या होता है? लेबर प्लस ओवरहेड, कुल मिलाकर सत्रह हजार रुपए। तो ये टोटल आ गया पचास हजार। आगे देखते हैं क्या कहते हैं। दस हजार बैट्स बनाने स्टार्ट करे थे, a total of eight thousand cricket bats were completed and transferred to the finishing department. मतलब फॉर्मिंग वाले ने दस में से सिर्फ आठ ही कंप्लीट किए तो उनको फिनिशिंग डिपार्टमेंट ने भेज दिया। जो बाकी के दो हजार थे were still in the forming process at the end of month. मतलब ये क्या है? WIP. All the forming departments direct material were placed, but on an average all of the forming department direct material were, were placed का मतलब हो गया कि डायरेक्ट मटेरियल की डीओसी कितनी है? हंड्रेड परसेंट। लेकिन कहता हूं on an average only पच्चीस percent of the conversion cost was applied to the closing WIP inventory. तो जो इसकी डीओसी है कन्वर्जन कॉस्ट की, दैट इज पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट किसमें? लेबर एंड ओवरहेड, जिसको कन्वर्जन कॉस्ट अपन बोलते हैं। आसान सा प्रश्न है, क्या पूछता है हमसे? Number one, it says calculate the equivalent units of production for each cost. मतलब आपको क्या करना है? स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन बनाना है और उसमें निकाल देने हैं आपने इक्विवेलेंट कंप्लीटेड यूनिट्स। उसके बाद स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनाना है, जहां पर आप कॉस्ट पर यूनिट बता देंगे, लेकिन क्वेश्चन सारा नहीं पूछ रहा, मटेरियल वगैरह का नहीं पूछ रहा, आपको सिर्फ किसका पूछ रहा है? कन्वर्जन कॉस्ट पर यूनिट। मतलब लेबर एंड ओवरहेड वाला जो पोर्शन है सिर्फ उसके लिए, मटेरियल के लिए नहीं करना। अदरवाइज नॉर्मली जब हम स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनाते हैं तो जितने भी एलिमेंट कॉस्ट के होते हैं, जैसे कि इस क्वेश्चन के अंदर कितने एलिमेंट हैं, एक मटेरियल है और दूसरा है कन्वर्जन कॉस्ट, हम सभी के लिए कॉस्ट पर ईसीयू निकालते हैं। क्वेश्चन कहता ना सिर्फ कन्वर्जन के लिए निकालना। और तीसरे पॉइंट में क्या कहता, कॉस्ट ऑफ क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी बता दो एंड फिनिश्ड प्रोडक्ट बता दो। ठीक है, ये लीजिए, not very typical question, simple. सबसे पहले क्या बना रहे हैं? स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन, जहां पर पहला कॉलम आ गया इनपुट, इसमें डाल दिया जी यूनिट्स प्रोड्यूस इंट्रोड्यूस कितने, दस हजार। इस दस हजार का क्या क्या हश्र हुआ वो आउटपुट वाले कॉलम में आएगा। तो आउटपुट के पर्टिकुलर्स क्या हैं, इस दस में से आठ हजार तो फिनिश हो गया और इस दस हजार में से दो हजार रह गया क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी। जो पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया फिनिश्ड आउटपुट, वहां हंड्रेड परसेंट डीओसी और अकॉर्डिंगली यूनिट्स आ गए आठ हजार, आठ हजार, आठ हजार का सौ प्रतिशत आठ हजार। वेयर एज जो आपका क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी है वहां पर हंड्रेड परसेंट डीओसी मटेरियल के लिए तो है, लेकिन लेबर एंड ओवरहेड के लिए क्वेश्चन है बोला कितनी है, पच्चीस परसेंट। तो दो हजार का सौ परसेंट दो हजार और दो हजार का पच्चीस परसेंट पांच सौ।
सो आपके टोटल ईसीयू आ गए दस हजार और पचासी सौ। ये हो गया पहला भाग। क्वेश्चन ने हमसे सेकंड पार्ट के अंदर सिर्फ पूछा कन्वर्जन कॉस्ट पर ईसीयू, मटेरियल नहीं पूछा। लेकिन थर्ड पार्ट में उसने जब हमें कहा कि क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी की वैल्यू बता दो और एफजी की बता दो, तो वहां पर अपने को मटेरियल की भी ऑब्वियसली चाहिए होगी, तभी टोटलिटी में वैल्यू आएगी। तो हम सेकंड पार्ट में <coughs> मटेरियल का भी कर लेंगे। आपका जितना टोटल एक्सपेंस लगा था 33,000 मटेरियल में और कन्वर्जन कॉस्ट था 17,000 का, उसको डिवाइड कर देंगे किससे, जो ये ईसीयू हमने निकाले थे, तो कॉस्ट पर ईसीयू आ गया 3.34 material and 2 rupee for the conversion cost. बहुत आसान, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अंत में क्वेश्चन ने बोला कॉस्ट बता दो डब्ल्यूआईपी की और एफजी की। अगर मैं इन दोनों का टोटल करूं तो ये कितना आ गया 5.30। टोटल किस लिए, फिनिश गुड्स की जब कॉस्ट निकालनी है, क्योंकि सब जगह 100% कंप्लीशन थी, तो आप स्ट्रेट अवे 8000 से 5.3 को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। सीधा ही ये दे एफजी के लिए हम क्या कर रहे हैं, 8000 को सीधा ही 5.3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 42,400। ऐसे डिटेल में करके दिखाने की आवश्यकता आपको नहीं है। फिनिश गुड्स में सिंपल सा रूल होता है कि जितने यूनिट से मल्टीप्लाई कर दीजिए टोटल कॉस्ट पर ईसीयू। ये क्या चीज थी, टोटल कॉस्ट पर ईसीयू। ठीक हुई बात। वेयर एज जब डब्ल्यूआईपी की वैल्यू निकालोगे, क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी की, उस वक्त आपको देखना होगा इंडिविजुअल कितने कितने थे इनके यूनिट्स। मटेरियल के 2000, कन्वर्जन कॉस्ट के 500। तो जो मटेरियल के 2000 यूनिट्स हैं उसको आप मटेरियल के रेट से मल्टीप्लाई करोगे, और जो कन्वर्जन कॉस्ट के यूनिट्स है 500 उसको कन्वर्जन कॉस्ट के यूनिट से मल्टीप्लाई करेंगे, तो टोटल इसकी वैल्यू आ जाएगी जी 7600। एक ये प्रश्न जो है ऐड किया गया जिसमें कोई भी मुश्किल चीज नहीं लगती, कोई भी मुश्किल चीज नहीं लगती। ठीक है, अगर किसी का चैप्टर कमजोर है मेरे साथ ये तीन क्वेश्चन देख लेंगे तो चैप्टर की पूरी Revision आपकी हो जाएगी। ये था पहला Amendment. उसके बाद इंस्टीट्यूट ने कहा पेज नंबर 10.3 पर एक प्रश्न नंबर 2 है, ये भी जब हमने चेक किया पुराने मॉड्यूल में नहीं था, मतलब ये भी नया ऐड किया गया, तो हम इस प्रश्न को भी देख लेंगे। आओ, ਗੱਡ ਤੇ ਨਾ ਚੜਦੀ ਗੜੀ ਤੇ ਨਾ ਚੜਦੀ ਛੜਿਆਂ ਦੇ ਟੱਟੂ ਤੇ ਟੱਪ ਚੜਦੀ, ਉਹ ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾ ਤਾਰਾ ਰਾ ਬਾਣੀ ਦੀ ਅੱਖ ਲੜ ਗਈ, ਹੋ ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾ ਹੋਏ ਹਾਇਓ ਰੱਬਾ ਹਾਇਓ ਰੱਬਾ ਹਾਇਓ ਰੱਬਾ। ਲਓ ਜੀ, ਹਾਇਓ ਰੱਬਾ ਹਾਇਓ ਰੱਬਾ, ਕਮ ਔਨ। ये लीजिए, हिल मैन्युफैक्चरिंग लिमिटेड नामक एक कंपनी कहते uses the process costing to manufacture water density sensors for the hydro sector. क्या बना रहे हैं? Water density sensor for the hydro sector, जहां से बेसिकली बिजली उत्पन्न की जाती है। Following information pertains to the operations for the month of May. मई के महीने के लिए, मई के महीने के लिए कुछ डाटा दिया गया। कैसन डाटा?
Opening WIP 16,000 units, started in production during May, मतलब इनपुट जो आपने इंट्रोड्यूस करया से कितना, 1 लाख यूनिट्स, कंप्लीट कितना कर दिया 92,000। ध्यान से देखें, कंप्लीटेड मतलब जो फिनिश गुड्स बना और बाकी रह गया क्लोजिंग WIP। अगर आप टोटल करें ओपनिंग WIP 16 प्लस आपने टोटल 1 लाख का और इंट्रोड्यूस किया तो 1,16,000 यूनिट टोटल बनाने थे, जिसमें से 92 बने और 24 क्लोजिंग WIP में इनका टोटल करोगे तो इनका भी 1,16,000 आ गया। मतलब कोई नॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल गेन कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में। सीधा सीधा साधुवाद प्रश्न, साधुवाद प्रश्न, सीधा साधा प्रश्न। क्वेश्चन आगे कहता कि भाई जो हमारी बिगिनिंग WIP थी, ओपनिंग, इसकी बात कर रहा है, ओपनिंग WIP 60% कंप्लीट थी मटेरियल के लिए and 20% complete for the conversion cost already. Opening वाली मतलब इसके ऊपर पिछले पीरियड में काम हो चुका है, मटेरियल के ऊपर 60% और लेबर ओवरहेड के ऊपर 20%। जहां तक एंडिंग इन्वेंट्री की बात है, that was 90% complete for material and 40% complete for the conversion cost. ये वाली बात भी समझ में आ गई। Cost pertaining to the month, current period की कॉस्ट कितनी लगी, पहले बता रहे जो बिगिनिंग की थी, ओपनिंग WIP की बिगिनिंग इन्वेंट्री कॉस्ट, मटेरियल 27,670, लेबर इतना और फैक्ट्री ओवरहेड इतने रुपए का, ये ओपनिंग WIP का हो गया। ये किसका है, ओपनिंग WIP। और ये cost incurred during the month of May, ये करंट पीरियड का बेटा कॉस्ट हो गया। ये हो गया करंट पीरियड का, जो हमने यूनिट्स इस बार इंट्रोड्यूस किए थे उसकी कॉस्ट कितनी है। मटेरियल यूज्ड है 479,000, डायरेक्ट लेबर 180 टू 880, ते पुत्र फैक्ट्री ओवरहेड है तीन लाख इक्यानवे हजार एक सौ साठ रुपए दे। क्वेश्चन कहंदा calculate using the FIFO method. Use केड़ा करना है, FIFO method. Equivalent units of production निकालो, यानी कि आपको बनाना है स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन। अगर क्वेश्चन ये मेथड ना लिखता तो क्या करते, क्या हम यहां पर एवरेज मेथड लगा सकते हैं? बिल्कुल। क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन सारी है। मैं वापस बच्चों को याद दिला दूं जिनको याद ना हो कि कैसे पता चलता है फीफो लगाना है, कैसे पता चलता है वेटेड एवरेज लगाना है। अगर क्वेश्चन के अंदर सुनेंगे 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 सुनेंगे, अगर क्वेश्चन के अंदर ओपनिंग WIP का डिग्री ऑफ कंप्लीशन गिवन है, वापस से अगर क्वेश्चन के अंदर ओपनिंग WIP का डिग्री ऑफ कंप्लीशन गिवन है, इसका मतलब है आप फीफो लगाएंगे। अगर क्वेश्चन के अंदर ओपनिंग WIP की कॉस्ट की बाइफर्केशन गिवन है, क्या वापस से क्वेश्चन के अंदर जो ओपनिंग WIP है अगर उसकी कॉस्ट की बाइफर्केशन गिवन है, उसमें कितना मटेरियल, कितना लेबर, कितना ओवरहेड लगा है, इन दैट केस उसका मतलब है कि वेटेड एवरेज लगाया जा सकता है। अब क्वेश्चन में अगर दोनों ही चीजें दे दी, उसने फीफो का लगाने वाला सामान भी उपलब्ध करा दिया, वेटेड एवरेज को लगाने वाला सामान भी उपलब्ध करा दिया, तो हम क्या करेंगे भाई? फिर हम पहले क्वेश्चन को देखेंगे कि क्वेश्चन ने कुछ बताया और क्वेश्चन ने भली बात ही ये बताया कि भाई फीफो यूज करना। अगर क्वेश्चन ने ना लिखा होता तो आपके पास चॉइस थी, आप फीफो करते चाहे वेटेड एवरेज करते विद द नोट, आप नोट देकर कुछ भी कर सकते थे। हालांकि साइलेंट केसेस में भी प्रेफरेबल हम कहते हैं फीफो ही करना, नोट लिखकर भी, लेकिन आप वेटेड एवरेज करेंगे तो कोई गलत नहीं करेगा।
ठीक है मित्रों, और उसके बाद कह रहा है दूसरा point, cost per equivalent unit for the conversion cost. मतलब पूरा क्वेश्चन नहीं करना, सिर्फ स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन और स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनाना है आपको, दो चीजें। ठीक है, आसान है, करेंगे। आइए, स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन जब बनाएँगे उसके अंदर ये डिटेल आ गई। सबसे पहला कॉलम बात कर रहा है इनपुट की, इनपुट और यूनिट्स। तो ओपनिंग डब्ल्यूआईपी था 16,000 और आपने 1 लाख यूनिट्स और इंट्रोड्यूस किए, टोटल हो गया 1,16,000। इसका क्या हुआ, इसमें से कितना आउटपुट बन गया? क्वेश्चन में कहा था 92,000 यूनिट। ये देखिए जी, टोटल कितने बने थे, प्लीज देखेंगे, completed production during the month of May 92। FIFO method लगाना है। फीफो क्या कहता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब जो सबसे पुराना पड़ा था सबसे पहले वो बना होगा। सबसे पुराना कौन सा पड़ा था, ये वाला 16,000, यानी कि 92,000 में से 16,000 ओपनिंग वाला तो पक्का बन गया, और बैलेंस कितना रह गया, 92 माइनस 16 करेंगे तो 76,000, बैलेंस रह गया 76,000 जो आपने करंट प्रोडक्शन में से पूरा किया। तो 16,000 आ गया from the opening WIP. Check करेंगे, यहाँ देखेंगे ओपनिंग डब्ल्यूआईपी से आ गया 16 और करंट पीरियड वाला इनपुट 76, और ये आ गया जी क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी जो 24,000 गिवन ही है क्वेश्चन में। ध्यान से देखेंगे प्लीज, क्वेश्चन में क्या बताया गया था, जो ये ओपनिंग डब्ल्यूआईपी है इसमें कितना काम ऑलरेडी हो चुका था। उन्होंने कहा था it was already 60% complete for material, यानी कि आपने एक्स्ट्रा कितना लगाया, 40%। सिमिलरली 20% ऑलरेडी कन्वर्जन कॉस्ट का लगा हुआ था, तो आपने कितना लगाया, 80%। तो चेक करेंगे ओपनिंग डब्ल्यूआईपी के सामने 40% मटेरियल और 80% कन्वर्जन कॉस्ट हमने लगाई इस पीरियड में, क्योंकि 60 और 20 ऑलरेडी लगी हुई थी। जो ये 76,000 यूनिट्स हैं, ये तो स्टार्ट भी करंट पीरियड में हुए, खत्म भी करंट पीरियड में हुए, तो इनके ऊपर सारा काम यही हुआ, तो 100% की डिग्री ऑफ कंप्लीशन आएगी। और जो क्लोजिंग वाला है उसके लिए भी क्वेश्चन ने बताया कि भाई क्लोजिंग इन्वेंट्री में 90% मटेरियल के ऊपर काम हो चुका है और 40% कन्वर्जन कॉस्ट, तो 90 आ गया मटेरियल में और 40 आ गया कन्वर्जन कॉस्ट में। जो आपके यूनिट्स थे उसको आपने डीओसी से मल्टीप्लाई किया तो आपके रिस्पेक्टिव ईसीयूज आ गए for the all the particulars, चाहे वो ओपनिंग डब्ल्यूआईपी है, कंप्लीटेड आउटपुट है, क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी। और जब इनका टोटल करेंगे मटेरियल के ईसीयू आएँगे 1,04,000 बेटा, और कन्वर्जन कॉस्ट यानी कि labour as well as overhead के आएँगे 98,400। ठीक हो गया। आगे उसके बाद क्वेश्चन ने बोला कॉस्ट पर ईसीयू भी निकाल कर बता दो। कॉस्ट पर ईसीयू क्वेश्चन एक बार वापस से देख लें, क्या कोई स्पेसिफिक डिमांड क्वेश्चन की। कॉस्ट पर इक्विवेलेंट यूनिट बता दो फॉर कन्वर्जन कॉस्ट, यानी कि मटेरियल के लिए नहीं पूछा, कन्वर्जन कॉस्ट के लिए सिर्फ। कन्वर्जन कॉस्ट है कितनी, ये देखो कन्वर्जन कॉस्ट का मतलब ये लेबर और ये फैक्ट्री ओवरहेड। पिछले क्वेश्चन में भी वर्ड यही यूज था जहाँ मैंने बताया कि कन्वर्जन कॉस्ट का मतलब होता है labour and overhead, factory overhead. तो लेबर है 180 टू 880 की और फैक्ट्री ओवरहेड है 391160। इन दोनों को सबसे पहले ऐड कर लेंगे। याद रखें अगर एवरेज मेथड लगाते तो इसमें जो ओपनिंग डब्ल्यूआईपी के ऊपर कॉस्ट लगी हुई है लेबर और ओवरहेड की वो भी ऐड करते, लेकिन क्योंकि फीफो मेथड लगा रहे हैं तो उसकी आवश्यकता नहीं है, सिर्फ करंट पीरियड की कॉस्ट ऐड हुई। ये आ गया टोटल कन्वर्जन कॉस्ट। ये क्या आ गया जी? टोटल कन्वर्जन कॉस्ट। और आपके कन्वर्जन कॉस्ट के ईसीयू हैं कितने? ये रहे 98,400। तो ये 98,400 यहां आ गए। Five lakh seventy four thousand forty को डिवाइड कर दिया पुत्र अपा 98,400 नाल 5.8373983739 एक्सेट्रा। हमें क्या लेना देना, सिर्फ 2 डेसिमल प्लेस तक अपने को करना है। और ये आता है जी इसका फाइनल उत्तर 5.83। उम्मीद करते हैं सब सारे पुत्रां नूं समझ आ गया होवेगा। जरा एक small break for the water drinking because it is very important to be hydrated. जय माता दी, बोल जयकारा श्री वाले दा, बोल साचे दरबार की जय, चक दे फट्टे, जय माता दी। आ जाओ मित्रों, दो चीजें हमने कर ली। तीसरी चीज क्या है? तीसरा क्वेश्चन फुल फ्लेज है, अच्छा प्रश्न है। 10.33 पेज पर है न्यू मॉड्यूल में, क्वेश्चन नंबर 6, और ये प्रश्न भी नया ऐड हुआ है। 1 नंबर कर लिया, 2 कर लिया, 3 4 5 जो पुराने मॉड्यूल में थे वही हैं, सिर्फ एक नया क्वेश्चन आया, कौन सा? नंबर 6। चल पड़ते हैं। अपना अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ये क्वेश्चन अच्छा है, इसमें वॉल्यूम में बच्चे परेशान हो सकते हैं। वॉल्यूम में, वॉल्यूम मतलब क्वांटिटी में। मैं इसको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर देता हूं। कॉन्सेप्ट में कुछ भी नयापन नहीं है, लेकिन क्वेश्चन अच्छा है, करेंगे तो मजा आएगा। और हमारे बच्चे तो मजा लेने के लिए हमेशा तैयार बैठे रहते हैं। क्वेश्चन स्टार्ट होता है कितने प्यारे शब्दों से, कितना मीठा क्वेश्चन है। हेल्दी स्वीट्स, वाह, स्वीट और हेल्दी, क्या बात। Healthy sweet is engaged in the manufacturing of jaggery. गुड़ बनाते हैं जी, गुड़ बनाते हैं। कहते प्रोसेस क्या है? Its process involve sugar cane crushing for juice extraction. सबसे पहले कहते जो गन्ना होता है ना, गन्ने का जूस निकाल देते हैं। अगर आपने कभी क्लस्टर देखा हो, क्रशर बोलते हैं, वैसे हरियाणा में क्लस्टर क्लस्टर बोलते हैं, हरियाणा पंजाब यूपी में बहुत मिलेंगे क्योंकि वहाँ पर गन्ना बहुत होता है। तो कभी राह चलते सड़क पर जा रहे हैं, आपको दिखे कहीं साइड में धुआँ उठ रहा है, तो समझ लेना कि ऑलमोस्ट वहाँ पर क्रशर ही है। तो सबसे पहले गन्ने का जूस निकाल दिया।
उसके बाद कहते हैं फिल्टर करते हैं, साफ करते हैं एंड बॉईल करते हैं उस जूस को अलोंग विद सम केमिकल्स। फिर उसको ठंडा होने देते हैं, letting it cool, letting it cool. और जब ये कूल हो गया फिर क्या करते हैं, सॉलिड फॉर्म में इसके ब्लॉक्स काट लेते हैं जिसको जैगरी बोलते हैं। और अक्सर कहा जाता है गरम गरम गुड़ जो खाते हैं उसका टेस्ट ही अलग होता है जी, बहुत बढ़िया लगता है खाने में। जिसने खाया हो मेरे को जरा कमेंट करके बताना। आगे कहता जी the main process of juice extraction, पढ़ेंगे ध्यान से, the main process of juice extraction जो पहली प्रोसेस में आप करते हैं एक्सट्रैक्ट जूस को, is done in the conventional crusher. Normal जो क्रशर होता है वैसे ही होता है, which is then filtered and boiled. Filter और बॉइल कहां कर रहे हो? प्रोसेस टू में। ध्यान दें, प्रोसेस वन में जूस निकाल दिया, जूस निकालकर प्रोसेस टू को दिया, प्रोसेस टू ने उस जूस को फिल्टर किया और बॉइल किया हीट पर आयरन पॉट्स में। Solidified jaggery blocks are then cut, packed and dispatched. आगे आ गई जी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। अभी तक सिंपल थियरी चल रही थी, अब वो प्रैक्टिकल गुजार है बीच में। For manufacturing 10 KG of jaggery, 10 kilo गुड़ बनाने के लिए 100 kilo of sugar cane is required, which extracts 45 litre of juice. ध्यान से पढ़ेंगे, 100 किलो गन्ना लेकर आए, गन्ना क्रशर में डाला, उसका जूस निकाल दिया। कितना जूस निकला? 45 लीटर। उस जूस से जैगरी बनाई तो कितनी बनी? मात्र 10 किलो। बच्चे ने लिख दिया सर मैं रोहतक से हूं और मन ने खाया, बिल्कुल मैं समझ गया जी, हरियाणा वाले बच्चे हैं तो जरूर खाया होएगा गरम गरम गुड़। क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन के हिसाब से ध्यान देंगे। उत्तर नंबर 6 पर जा रहा हूं, कुछ स्टार्टिंग रिमार्क्स हैं लिखना चाहूंगा सो that हमें क्वेश्चन और बेहतरीन तरीके से समझ आए। तो क्वेश्चन नंबर 6 में आपको ये कह रहे हैं कि भाई हम ना 100 किलो शुगर केन, 100 किलो शुगर केन जब क्रश करते हैं तो उससे क्या बन रहा है? 45 लीटर जूस शुगर केन का। और जूस से जब आपने जैगरी बनाई तो सिर्फ 10 किलो ही जैगरी बनी है। देखने में अब तक क्या लग रहा है, क्वेश्चन जेपीबीपी का है, वहां पर इस तरीके से इंफॉर्मेशन आपको दी होती है, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं, Process Costing का क्वेश्चन है, आगे पता लग जाएगा जब तक नहीं लगा। ये लीजिए, Following information regarding the process one has been obtained from the manufacturing department of Healthy Sweet for the month of January 2020. Opening WIP है 4500 लीटर। शुगर केन इतने रुपए का लगा हुआ है, लेबर की कॉस्ट और ओवरहेड की कॉस्ट ओपनिंग WIP में बता दी क्वेश्चन ने। फिर कहते हैं sugar cane introduce for juice extraction, मतलब ये करंट पीरियड का इनपुट हो गया 1 लाख किलो। ये क्या हो गया जी, लिख दूं इसके ऊपर, ये हो गया करंट पीरियड का इनपुट। करंट पीरियड का खर्चा आ गया मटेरियल का, मतलब शुगर केन का 5 लाख, लेबर कितने रुपए की लगी 2 लाख की और ओवरहेड 6 लाख का।
यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ये चीज समझ में आ जाए। ओपनिंग डब्ल्यूआईपी का पहले बता दिया, इतने रुपए का शुगर केन यानी कि मटेरियल, फिर लेबर और ओवरहेड इतना इतना लगा, और करंट पीरियड का material labour overhead dash dash rupee का लगा हुआ है। फिर क्वेश्चन कहता हमारा ना एबनॉर्मल लॉस हो गया था 1000 किलो का, ठीक है, और इसकी डिग्री ऑफ कंप्लीशन भी बता दी। जब क्वेश्चन ने बता दी तो भाई सिर आंखों पर 100% है शुगर केन की और लेबर ओवरहेड के लिए 80-80%। फिर कह रहे हैं जी हमारा क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी है 9000 लीटर का और इसकी degree of completion sugar cane 100%, labour overhead 80%। Then says extracted juice transferred for filtered and boiling. ध्यान रहे हमने यहां पढ़ा था कि प्रोसेस वन क्या करती है, प्रोसेस वन में हम पहले बनाते हैं और फिर फिल्टर और बॉईल करने के लिए किसे देते हैं, प्रोसेस टू को। तो क्वेश्चन लाइन क्या कह रहे हैं, जूस एक्सट्रैक्ट करके जितना हमने फिल्टर और बॉइलिंग के लिए भेजा आगे, मतलब ये प्रोसेस वन का आउटपुट हो गया। Very important, this is the output of process one. Process one जो है उसका आउटपुट हो गया 39,500 लीटर। और पूरे क्वेश्चन में आप देखोगे कभी उसने लीटर वर्ड यूज किया, कभी केजी। ये देखो 45 लीटर, 10 किलो, 100 किलो, ओपनिंग डब्ल्यूआईपी 4500 लीटर, 1 लाख किलो। एक ही क्वेश्चन के अंदर यार किलो और लीटर कैसे चलाएं? तो क्वेश्चन ने आपको यहां पर इजी रखने के लिए कह दिया consider the mass of 1 litre of juice equal to 1 KG. वैसे सेम नहीं होता, लेकिन क्वेश्चन करने के पर्पस के लिए कहता मान लेना कि 1 लीटर 1 किलो के बराबर है। ठीक है भाई, आपा मान लांगे साडा की है, क्वेश्चन ने क्या आपा इन्हों मान लेना है। You are required to prepare using average method. तो भाई मजा ही आ गया लेक्चर में। थोड़ी देर पहले फीफो मेथड हमारा रिवाइज हो गया और अभी इसमें एवरेज मेथड हो जाएगा। क्या क्या करना, सब कुछ। स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन, यहां से क्या निकलेंगे, ईसीयू। फिर क्या करना, स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनाना, यहां से क्या निकलेगा, cost per ECU. Statement of distribution of cost, यहां से क्या निकलेंगी, वैल्यू सारी की सारी एबनॉर्मल लॉस की वैल्यू, आपका जितना फिनिश्ड आउटपुट प्रोसेस टू में गया उसकी वैल्यू, और जो क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी है उसकी वैल्यू, और कहता प्रोसेस वन का अकाउंट भी बना देना। तो ये सारा काम इस क्वेश्चन में करने के लिए बोला है। सबसे पहले हम प्रोसेस वन के अकाउंट में जाते हैं, जो आइटम्स हमें पता है वो यहां पर डाल देते हैं। ध्यान से देखेंगे पुत्रों, प्रोसेस वन द अकाउंट, सबसे पहले टू ओपनिंग डब्ल्यूआईपी, सबसे पहले आगे पुत्र टू ओपनिंग डब्ल्यूआईपी। अब क्वेश्चन ने यहां कैसे लिखा, इतनी डिटेल नहीं चाहिए होती, ये क्या कर दिया भाई क्वेश्चन, इक्कर नहीं लिखना आपने, क्या करना सीधा, मतलब मैं इसको कट कर रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं आपको लिखना आए, तो मैं इंस्टीट्यूट ने जो किया है उसको यहां पे cut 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 मानने इसनो कट कर दिया, हमने इसको कर दिया है कट कट। हम यहां से वैल्यूज उठाते हैं। ओपनिंग डब्ल्यूआईपी की टोटल कॉस्ट देख लो यार, पांच छह चार दस, एक लाख दस हजार रुपए टोटल हो गया, और क्वांटिटी कितनी है भाई, 4500 लीटर। यो लो, हम सीधा सीधा यहां पर लिख देंगे कि भाई 4500 लीटर क्वांटिटी है, सॉरी अमाउंट भूल गया, एक लाख दस हजार था, जी हाँ बिल्कुल एक लाख दस हजार रुपए। ये तो हो गया करंट, ये तो हो गया सॉरी आपका ओपनिंग डब्ल्यूआईपी, टिक मार्क कर दें।
ये हो गया। करंट पीरियड का खर्चा क्या था, आपने एक लाख किलो क्वांटिटी शुगर की, शुगर केन की लगाई, पाँच लाख की कॉस्ट, लेबर दो लाख की और छह लाख के ओवरहेड। क्वेश्चन में जो जो इंफॉर्मेशन दिया हमने उसको एज इट इज कॉपी कर दिया। ये वाले खर्चे हमने डाल दिए पाँच लाख, दो लाख और छह लाख। उसके बाद बोला एबनॉर्मल लॉस एक हजार किलो, ये लीजिए by abnormal loss one thousand KG. Process two में कितना गया था थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड और क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी कितना बताया था नाइन थाउजेंड केजी। अब बैलेंसिंग फिगर अगर कोई आ रही है जो कि आ रही है क्रेडिट साइड पर, तो इसको क्या मान लिया, नॉर्मल लॉस। इसके बारे में क्वेश्चन ने कुछ नहीं बताया, मतलब रियलाइजेबल वैल्यू एक्सेट्रा इसकी नहीं है, उसके सामने अमाउंट में हमने डैश लगा दिया कि भाई कोई इसका अमाउंट नहीं है। ये हो गई बात यहाँ तक। Now we have to find these three values, ये तीन वैल्यूज अपने को निकालनी है with the help of three statement, जिसमें सबसे पहले आ रहा है स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन आपके सामने स्क्रीन पर ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਹੈਗਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ इनपुट ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, आपके पास ओपनिंग डब्ल्यूआईपी था एक तो फोर्टी फाइव हंड्रेड यूनिट्स का और आपने फ्रेश यूनिट इंट्रोड्यूस किए एक लाख। ये तो हो गई जी इनपुट की बातें। टोटल जूम आउट कर लें जरा सा कि एक ही पेज पर आ जाए, ठीक है जी आ गया। तो टोटल हो गया एक लाख चार हजार पांच सौ। इसका क्या क्या हुआ, अगर ये क्वेश्चन ध्यान से सुनना, अगर ये क्वेश्चन फीफो से करना होता तो आपने जो टोटल बनाया था कंप्लीट कितना किया था थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड, तो हम पता क्या बोलते, इसके दो पार्ट करते कि ओपनिंग वाला फोर्टी फाइव हंड्रेड और जो करंट पीरियड में स्टार्ट किया और करंट पीरियड में खत्म हुआ थर्टी फाइव थाउजेंड। ये कब करते अगर फीफो मेथड होता, लेकिन फीफो नहीं करना साहब, क्वेश्चन ने कहा है वेटेड एवरेज मेथड करो। वेटेड एवरेज में आपको बिल्कुल ये ध्यान नहीं देना कि कौन से वाले यूनिट्स का क्या हुआ, कि ओपनिंग वाले बन गए और जो बचे हैं वो सिर्फ क्लोजिंग वाले, जो क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी वो सिर्फ करंट वाले में से, ऐसा कुछ नहीं सोचना, ऐसा तो आपका कुछ नहीं सोचना। ये लीजिए, तो क्वेश्चन कहता हमने जो यूनिट्स थे टोटल एक लाख चार हजार पांच सौ, उसमें से फिनिश्ड कितने हो गए, completed and transfer to process to thirty nine five hundred, normal loss हुआ फिफ्टी फाइव थाउजेंड, एबनॉर्मल लॉस एक हजार और क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी नौ हजार। ये टोटल डिटेल है। सबसे इजी है नॉर्मल लॉस, इसके सामने पुत्र कुछ नहीं आना, नॉर्मल लॉस के सामने कुछ नहीं आना, इसकी कोई वैल्यू नहीं निकाली जाती क्योंकि normal loss is absorb by the good units. Abnormal loss की डीओसी क्वेश्चन ने बताई है हंड्रेड और एट्टी परसेंट, क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी की भी बताई सौ percent for material, eighty percent for labour and overhead, क्योंकि लेबर और ओवरहेड का सेम है तो इन्होंने सेम कॉलम में ही बना दिया, ठीक है ना। मट-, जो आपके यूनिट्स कंप्लीट हो गए, फिनिश हैं, उसके लिए तो ऑब्वियस सी बात है हंड्रेड हंड्रेड परसेंट रहेगा। तो आपके जो यूनिट्स थे जैसे ही डीसीयू, डीओसी से मल्टीप्लाई किया, आपके रिस्पेक्टिव ईसीयू सब जगह पर आ जाएँगे, सब जगह पर आपके रिस्पेक्टिव ईसीयू आ गए, जो कि आपको स्क्रीन पर पिंक कलर से मार्क दिख रहे हैं। और हमने जब टोटल किया तो ये आ गया जी ईसीयू का टोटल, मटेरियल के ईसीयू फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड और लेबर के ईसीयू फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड और ओवरहेड के भी सेम रहेंगे फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड। ये सबसे पहला काम हमारा डन हो गया, जहाँ पर हमने स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन बनाकर कंप्यूट कर लिया।
ECUs। उसके बाद बात ही आती है स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट की। अगर फीफो मेथड होता है तो जो ओपनिंग डब्ल्यूआईपी की कॉस्ट है that is irrelevant for us, लेकिन एवरेज मेथड के अंदर जो ओपनिंग डब्ल्यूआईपी की कॉस्ट है item wise material labour overhead की, that is an important part. तो हम क्या करेंगे, स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट जब बना रहे हैं सबसे पहले ये लिख दिया जी ओपनिंग डब्ल्यूआईपी की कॉस्ट, ये आ गई आपके सामने पचास हजार, पंद्रह हजार, पैंतालीस हजार। ये वैल्यू सारी क्वेश्चन के अंदर यहां पर आपको पुत्र गिवन थी, ये लीजिए, ये सारी वैल्यूज आपको यहां पर दिख रही है। ओपनिंग डब्ल्यू की पचास, पंद्रह, पैंतालीस और करंट पीरियड की पांच लाख, दो लाख और छह लाख। करंट पीरियड की वैल्यूज आ गई जी फाइव लाख, टू लाख और सिक्स लाख। ये देखिए cost incurred during the month हो गया, ठीक है। साथ में एक टोटल का कॉलम बनाते हुए चल रहे हैं, तो यहां पर इसका टोटल कर लिया कॉस्ट का, ओपनिंग वाली प्लस करंट पीरियड की डिवाइड बाय इक्विवेलेंट यूनिट्स। ये कौन से इक्विवेलेंट यूनिट्स हैं जो यहां पर आपने कंप्यूट किए थे in the statement of equivalent production, material के फोर्टी नाइन फाइव हंड्रेड और लेबर ओवरहेड के forty seven five hundred, forty seven five hundred. Accordingly values आ गई इलेवन पॉइंट वन वन वन। इसको कम से कम तीन डेसिमल प्लेस तक जरूर लेना क्योंकि आगे इसको आपने मल्टीप्लाई करना होता है to find out the total value. Four point five two six four labour and thirteen point five seven nine four overhead. Total आ गया twenty nine point two one six. Total क्यों चाहिए होता है? टोटल इज रिक्वायर्ड क्योंकि हमारे फिनिश गुड्स जो होते हैं, जो कंप्लीट यूनिट्स हैं बेसिकली, इनके सामने हमेशा सौ प्रतिशत डिग्री ऑफ कंप्लीशन होती है। तो थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड को अपन सीधा ही twenty nine point two one six से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये लीजिए statement of, statement of distribution of cost, इसको स्टेटमेंट ऑफ वैल्यूएशन भी बोल सकते हैं, ओब्लिक स्टेटमेंट ऑफ वैल्यूएशन मित्रों, ओब्लिक स्टेटमेंट ऑफ वैल्यूएशन। तो जितने आपके यूनिट्स हैं thirty nine five hundred complete unit, सबसे पहले उनकी वैल्यू निकाली और मल्टीप्लाई किससे कर दिया, जो वैल्यू मैंने कहा था twenty nine point two one six से मल्टीप्लाई कर दिया, तो यदि वैल्यू आप पकड़ती eleven lakh fifty four thousand thirty two. इस वैल्यू में कुछ रुपयों का डिफरेंस आपका अलाउड है एग्जाम में अगर आ गया, राउंडिंग ऑफ के कारण फर्क आना ही है, बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए। इसीलिए मैंने बोला कि जब यहां पर करोगे तो डेसिमल के बाद तीन प्लेस जरूर लेना, थ्री डेसिमल प्लेस मिनिमम है, चार लोगे तो और बढ़िया, दो मत लेना, अगर दो लोगे तो आंसर में डिफरेंस काफी आएगा, इंस्टीट्यूट वहां पे नंबर काट सकता है, ठीक है ना। मैंने कैपिटल बजटिंग का भी जब ऐसा सेशन लिया था आज, तो उसमें स्पेसिफिकली ये बात बताई थी कि इंस्टीट्यूट वहां पर प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर भी पहले दो डेसिमल प्लेस तक करता था, अब तीन डेसिमल प्लेस तक लेकर जा रहा है मित्रों। ठीक है भाई, आगे देखेंगे। दूसरा पॉइंट आ रहा है हमारे सामने एबनॉर्मल लॉस। अपने को तीन चीजों की वैल्यू निकालनी है जो कि मैंने आपको यहां से बताया था। One was abnormal loss, second was process to इसकी हमने निकाल ली अभी भी जो यूनिट्स कंप्लीट होकर अगली प्रोसेस में और तीसरा closing W I P closing W I P और एबनॉर्मल लॉस की वैल्यू निकाल लेंगे। कोई भी ऐसी चीज जिसका कि पूरा डिग्री ऑफ कंप्लीशन 100 नहीं है उसकी वैल्यू कैसे निकलेगी, ये देखिए, जैसे कि एबनॉर्मल लॉस आपके सामने स्क्रीन पर है, इसमें हम देखते हैं मटेरियल के कितने डीओसी है, मटेरियल के कितने ईसीयू है 1000, और लेबर एंड ओवरहेड के कितने ईसीयू है 800, यानी कि अलग-अलग है। तो मटेरियल के ईसीयू को मटेरियल की कॉस्ट से, लेबर के ईसीयू को लेबर की कॉस्ट से एंड ओवरहेड के ईसीयू को ओवरहेड की कॉस्ट से मल्टीप्लाई करेंगे। ये लीजिए, ये लीजिए आपके सामने। तो एबनॉर्मल लॉस में शुगर केन यानी कि मटेरियल, लेबर और ओवरहेड, मटेरियल के 1000 यूनिट्स, लेबर के 800 और ओवरहेड के भी 800, मल्टीप्लाई करेंगे रिस्पेक्टिव कॉस्ट, मटेरियल की कॉस्ट, लेबर की कॉस्ट और ओवरहेड की कॉस्ट, 11.111, 4.526 एंड 13.579। तो ये वैल्यूज आपके समक्ष आ गई और इनका टोटल किया तो पूरे एबनॉर्मल लॉस की वैल्यू आ गई, जिसे जाकर नीचे प्रोसेस अकाउंट में लिख दिया जाएगा। हालांकि आप देख रहे हो ये वैल्यू कितनी आई थी 25,595, लेकिन इन्होंने यहां पर वैल्यू सेम नहीं लिखी, चेंज कर दी। ब्रैकेट में क्या लिखा रीजन देखना तो जरा दिख रहा है, कह रहे हमारी ना वैसे तो वैल्यू 25,595 ही आ रही है, ये वैल्यू जो यहां पर आई 25595, लेकिन जैसा मैंने कहा राउंडिंग ऑफ के कारण डिफरेंस आता ही है, तो वो कहते जो डिफरेंस आ रहा था ना ड्यू टू अप्रोक्सीमेशन, वो हमने 18 रुपए यहीं पर एडजस्ट कर दिया, क्योंकि यार debit side has to be equal to credit side. तो ये चौदह लाख दस, इसको भी अगर चौदह लाख दस हजार बनाना है, जो डिफरेंस आ रहा था उन्होंने वो एबनॉर्मल लॉस में एडजस्ट कर दिया। ऐसा आवश्यक नहीं है कि आपको भी एग्जाम में इसी में करना है, आप प्रोसेस 2 में भी कर सकते हैं, क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी में भी एडजस्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई नंबर नहीं कटेंगे, ये श्योर है। और ऐसा ब्रैकेट में लिखकर दिखाने की जरूरत भी नहीं है जैसे इंस्टीट्यूट ने लिखकर दिखाया है। लाइव कमेंट में हमारे साथ लोग बने हुए हैं और क्या बात है, हमारे अजीज मित्र दुष्यंत जैन, लॉ गुरु के नाम से फेमस, इन्होंने भी लिखा है सर जी हेलो। तो हेलो दुष्यंत जी, उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। दुष्यंत जैन जी सीएस के जाने माने फैकल्टी हैं और हमारे मित्र हैं जैसा मैंने कहा। Thank you sir for coming to this session, for sending your wishes, for saying hello and hi. लीजिए जी, अंतिम पड़ाव इस प्रश्न का जहां पर निकालना है क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी। क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी में भी क्योंकि आपकी डिग्री ऑफ कंप्लीशन सब जगह 100% नहीं थी, मटेरियल के लिए 100% थी, तो यूनिट्स आ गए थे 9000 एंड लेबर ओवरहेड्स के लिए आए थे 7200, तो डिफरेंट थे, इसीलिए इसका भी इंडिविजुअली कंप्यूटेशन करना होगा। जो मटेरियल वाला पार्ट है sugar cane, number of units 9000 into material की कॉस्ट 11.111, लेबर के यूनिट 7200, लेबर की कॉस्ट 4.526 और ओवरहेड के यूनिट 7200 मल्टीप्लाई ओवरहेड की कॉस्ट। ये कॉस्ट कौन सी है वापस से याद दिला दूं, ये वाली जो हमने स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट से कंप्यूट की थी, तो ये वैल्यूज आ गई और सबका टोटल किया जब हमने तो अपने पास वैल्यू आई 2,30,355, जिसको हमने यहां पर जाकर कॉपी कर दिया प्रोसेस अकाउंट में। इसी के साथ इस प्रश्न का अंत हुआ।
ठीक है भाई, उम्मीद करते हैं ये बढ़िया तरीके से समझ आ गया होगा। अगर कोई बच्चा ऐसे मुफ्त में देखे जा रहा था, मुफ्त में ही था, कोई पैसे तो थे नहीं, लाइक जरूर कर दे। That is the minimum we can ask from you guys in return for these lectures. कोई बच्चा अगर रह गया तो कर दो sir, when are you planning accounts marathon, is it inclusive of standard? आप बच्चों को याद दिला दें, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का मैराथन तो भाई अलग से है, Youtube पर है, उसमें कोई इतना कोई भारी भरकम चेंज एक्सेट्रा नहीं है, तो उसके लिए तो आप उसी वाले मैराथन को रेफर करेंगे। और उस मैराथन ने बहुत ज्यादा रिकॉर्ड्स बनाए थे। और जो अगर आएगा, अगर नहीं मतलब आएगा जो अकाउंट्स का मैराथन, वो बिना स्टैंडर्ड के होगा, उसमें सिर्फ चैप्टर चैप्टर होंगे। जैसे एडवांस अकाउंट का मैराथन था चैप्टर चैप्टर, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का मैराथन अलग कर दिया, तो अकाउंट्स का जो आएगा मैराथन उसमें सिर्फ चैप्टर होंगे, अकाउंट्स के जो स्टैंडर्ड है वो ऑलरेडी एएस वाले मैराथन में इंक्लूड है, वो उसमें इंक्लूड है। चलिए जी, बहुत बढ़िया रहा सेशन, बहुत अच्छी लर्निंग रही। सभी बच्चे डेफिनेटली ये तीन नए प्रश्न जो कराए हैं मैंने कर लेंगे, और एग्जाम में अगर आ गया तो दिक्कत नहीं होगी। करते हैं सेशन का अंत, मुलाकात होगी आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए टाटा।